Hello friends, welcome to fitness my life. Guys, आज का वीडियो है बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही यूजफुल, क्योंकि आज मैं बात करने वाला हूं डाइट प्लान के बारे में। डाइट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है किसी भी fitness जर्नी में। अगर आपकी डाइट सही नहीं है तो आपका जो fitness goal है वो मीट होना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इसलिए मैंने सोचा क्यों ना एक ऐसा वीडियो बनाया जाए जिसमें मैं आपके साथ ऐसा कुछ शेयर करूं जिससे कि आप अपना खुद का डाइट प्लान बना सकें according to your preferences, according to your need and goal. So आज हम लोग बात करेंगे उसी बारे में। एक्चुअली बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं कि यार हमें कोई ऐसी डाइट बताइए, हमें कोई ऐसा डाइट प्लान दीजिए जिससे कि हम वेट लॉस कर पाएँ या मसल बिल्ड कर पाएँ। दोस्तों, इसका कोई एक आंसर नहीं है। ऐसा नहीं हो सकता कि एक मैंने डाइट प्लान दे दिया वो सबके लिए काम कर रहा है। कॉन्सेप्ट एक्चुअली सेम रहता है, बट जो डाइट प्लान है वो वेरी करता है, बिकॉज हर बंदे की प्रेफरेंसेस अलग-अलग है और बॉडी टाइप भी अलग-अलग होता है। इसलिए ये ज़रूरी है कि आपको कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि इसका मेन जो nutrition का और डाइट का कॉन्सेप्ट क्या है, कैसे calories मैनेज करते हैं हम लोग। अगर ये आपको वो समझ में आ गया तो आप अपना डाइट प्लान खुद बना पाएंगे after this video. So let's get started.
So how to make your diet plan. इस पूरे प्रोसेस का जो सबसे पहला स्टेप है वो ये है कि हमें फाइंड आउट करनी है हमारी Resting Calories. अब ये Resting Calories क्या होती हैं? गाइस, Resting Calories ये वो calories हैं जो हमारी बॉडी रेस्टिंग पीरियड में बर्न करती है। सपोज कीजिए आप सो रहे हैं, तब भी हमारी बॉडी कंटिन्यूसली फंक्शन कर रही है, ब्रेन काम कर रहा है, आपका ब्लड फ्लो हो रहा है बॉडी में, आपका बॉडी टेम्परेचर मेंटेन हो रहा है। इन सभी प्रोसेसेस में हमारी बॉडी calories बर्न करती है और जो calories उस समय हमारी बॉडी बर्न करती है वो कहलाती हैं Resting Calories. इन्हें हम BMR भी बोलते हैं, यानी कि बेसल मेटाबॉलिक रेट। और इसको फाइंड आउट करना बहुत आसान है। एक लिंक मैंने यहाँ दिया हुआ है, इसको यूज करके आप अपना BMR फाइंड आउट कर सकते हैं। और इसको फाइंड आउट करने के लिए चार फैक्टर्स, यूजली, uh, काम में आते हैं। आपका एज, uh, आपका हाइट, आपका, uh, वेट और आपका जेंडर। अगर आप ये चार फैक्टर्स यूज करेंगे तो आप अपना BMR फाइंड आउट कर सकते हैं। सपोज कीजिए आपका BMR आता है 1600 calories, वो हम लोग यूज करेंगे हमारे नेक्स्ट स्टेप में, जहां पे हम लोग फाइंड आउट करेंगे maintenance calories. Guys, maintenance calories depend करता है आप कितने फिजिकली एक्टिव हैं, आपका जॉब टाइप क्या है, आप कितना वर्कआउट करते हैं। ये सारे फैक्टर्स, अ, डिपेंड, ये सारे फैक्टर्स काउंट होते हैं Maintenance Calories को फाइंड आउट करने में। सपोज कीजिए आपकी सिटिंग जॉब है और आप फिजिकली एक्टिव नहीं हैं, तो आपकी Maintenance Calories डिफरेंट होंगी उस बंदे से जो कि फिजिकली एक्टिव है, जो फील्ड में काम करता है या वर्कआउट करता है। तो Maintenance Calories को फाइंड आउट करने के लिए हम हमारे BMR में, यानी कि जो हमारी, अ, Resting Calories हैं, उसमें जब एक्टिविटी फैक्टर जोड़ देते हैं तो बनता है हमारा Maintenance Calories, यानी कि TDEE, total daily energy expenditure.
इसको फाइंड आउट करना भी बड़ा आसान है। जो मैंने कैलकुलेटर ऊपर दिया है उसी लिंक में जाके आप बस अपना फिजिकल एक्टिविटी का फैक्टर ऐड कर दीजिए, आप कितने एक्टिव हैं, और उस बेसिस पे वो बता देगा कि आपकी Maintenance Calories क्या हैं। सपोज कीजिए आपकी जो Maintenance Calories हैं वो आती हैं 2000 calories. उसके बाद हम Step 3 में फाइंड आउट करेंगे target calories. Target calories depend करती हैं आपका गोल क्या है। अगर आपका गोल है वेट लॉस तो उसके लिए Target Calories अलग है। अगर आपका गोल है मसल बिल्डिंग तो उसके लिए आपकी Target Calories अलग है। मैं बताता हूं कैसे। अगर आप मसल गेन करना चाहते हैं या वेट गेन करना चाहते हैं, बिकॉज जब हम लोग मसल गेनिंग करते हैं तो मसल मास इंक्रीज होता है, बॉडी का वेट इंक्रीज होता है ओवरऑल, तो उसके लिए हमें, अ, calories ज्यादा रखनी पड़ती हैं हमारे Maintenance Calories से। जैसा कि मैंने आपको बताया कि सपोज कीजिए हमारी Maintenance Calories हैं 2000, उसमें हम लोग ऐड कर देंगे 10% सरप्लस और उसके बाद मिलेगी हमें 2200 calories. तो मसल बिल्डिंग के लिए या वेट गेन के लिए हम लोग स्टार्ट करेंगे 2200 calories से, तो ये हमारी Target Calories होंगी। अगर हम वेट लॉस की बात करें तो हमें रखना होगा कैलोरी डेफिसिट, यानी कि जितनी हमारी Maintenance Calories हैं उससे हमें एटलीस्ट 20 टू 25% कम इंटेक करनी है, तब जाके हम लोग हाफ के जी पर वीक कम कर पाएंगे। बट आज मैं बात करूंगा मसल बिल्डिंग की, तो मैं फोकस करूंगा Target Calories सरप्लस की। तो अभी हम लोग फोकस करते हैं 2200 calories. Let's go ahead. Step number 4 में हम लोग इन 2200 calories को, जो हमारी Target Calories हैं, इनको डिवाइड करेंगे मैक्रो न्यूट्रिएंट्स में। मैक्रो न्यूट्रिएंट्स वो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो हमारे फूड में ज्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। आपने स्कूल या कॉलेज में पढ़ा होगा साइंस में कि हमारे जो फूड में 3 मेजर कंपोनेंट्स होते हैं, यानी कि fats, protein एंड carbs. इन 3 कंपोनेंट से हमें मेजरली एनर्जी मिलती है, जिसमें carbohydrates is the primary source of energy. तो हमारे, तो हमारे जो 2200 calories हैं हम इन 3 फैक्टर्स में डिवाइड करेंगे और उस हिसाब से हम हमारी calories को इंटेक करेंगे ताकि जो प्रोपोर्शन है इन तीनों का वो करेक्ट जा सके अकॉर्डिंग टू आवर गोल। अब इनको कैसे डिवाइड करना है वो डिपेंड करता है आपके गोल पे। अगर आप बात कर रहे हैं मसल साइज की, यानी कि आपको मसल गेनिंग करनी है, तो जो लेफ्ट साइड में मैंने जो रेशो दिया हुआ है वो नॉर्मली लोग फॉलो करते हैं, जिसमें 15 से 25% फैट रहता है, 25 से 35% protein रखते हैं और carbs थोड़े से हाई रखते हैं, बिकॉज carbs बहुत जरूरी है मसल गेनिंग के लिए अलॉन्ग विद protein. Protein तो खैर है ही, बिकॉज आपका, अ, जो मेन कंपोनेंट है मसल बिल्डिंग में, मसल गेनिंग में, वो protein है, बट carbs भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
सिमिलरली मेंटेनेंस की बात करें, अगर आपको सेम आपका जितना वेट है उतना ही आपको लेवल रखना है, ना बढ़ाना है ना घटाना है, तो रेशो आप इक्वली रख सकते हैं। और अगर आप बात करते हैं वेट रिडक्शन की, तो थोड़े से डायनेमिक्स चेंज हो जाते हैं, थोड़े से नंबर्स चेंज हो जाते हैं, protein थोड़ा हायर साइड पे चला जाता है। उसका रीज़न ये है कि protein से आपकी जो एपेटाइट है वो थोड़ी कंट्रोल हो जाती है, आपको भूख कम लगती है, आप फुल महसूस करते हो। और carbs हम लोग कम कर देते हैं, carbs क्योंकि ज़्यादा आपके शुगर लेवल बढ़ाते हैं और वो फैट में स्टोर होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, इसीलिए हम लोग carbs को कम रखते हैं, protein को ज़्यादा। बट फ्रैंकली स्पीकिंग अगर आप डेफिसिट रखेंगे अपनी फूड में, वेट लॉस में, अगर दी आपकी Maintenance Calories से आप डेफिसिट रखेंगे तो आप इजीली अपना वेट लूज कर पाएंगे। कंपोनेंट मैटर करते हैं बट मेनली डेफिसिट ज़्यादा मैटर करता है। तो दोस्तों अभी बात कर रहे हैं मसल साइज की, तो हम लोग मसल साइज पे फोकस करेंगे। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ये जो फैक्टर्स हैं फैट, protein एंड carbs, इनके अलग अलग वर्जन्स हैं, हेल्दी वर्जन है, अनहेल्दी वर्जन है, तो हमें हेल्दी वर्जन पे फोकस करना है, ना कि अनहेल्दी पे। अगर fats की बात करें तो जो आपके अनसैचुरेटेड fats होते हैं, जैसे कि ऑलिव ऑयल है, एवोकाडो है, और आपके जितने भी ड्राई फ्रूट्स होते हैं, आपके बादाम है, पिस्ताचो है, वॉलनट्स हैं, ये सारे healthy fats में काउंट होते हैं। Fish oil, in fact omega three, omega nine, ये सारे healthy fats हैं। आपको ये कंज्यूम करने हैं इंस्टेड ऑफ सैचुरेटेड फैट। जैसे आपने बात की क्रीम चीज है आपका, आ, आपका बटर है, इन सब में होता है सैचुरेटेड फैट। फैट वो भी है बट वो बैड फैट है, आपके लिए इतना हेल्दी नहीं है, वो हार्ट के लिए सही नहीं होता। ये जो healthy fats हैं ये आपके हार्ट के लिए बहुत अच्छे हैं। तो I suggest कि आप healthy fats पे फोकस करें इंस्टेड ऑफ अनहेल्दी fats. अब बात करते हैं protein की, तो protein में I suggest कि आप लीन protein पे फोकस करें, ना कि जो जिनमें ज्यादा फैट कंटेंट होता है उनमें। लीन protein की बात करें तो एग बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। एग योक में फैट होता है but that is also healthy fat. बहुत सारी रिसर्च इस पे चल रही है, होती रहती है, लोग अभी भी डिबेट, डिबेट करते हैं कि क्या योक सही है या नहीं है। I suggest it's completely fine अगर ये आपके macros में फिट होता है, अगर आपकी जो calories हैं उनमें फिट होता है, तो please go ahead with that because that has a lot of nutrients, बहुत हेल्दी uh, होता है। और एग्स का जो एग वाइट है वो तो परफेक्ट है ही, वो इट्स लीनेस्ट protein, उसमें बहुत कम फैट होता है, carbs भी होता ही नहीं है, नेग्लिजिबल होता है। इट्स लीन protein और इट्स कंप्लीट protein, उसमें सारे एसेंशियल एमिनो एसिड्स होते हैं, बट उसके बारे में मैं बाद में बात करूंगा, अभी कंफ्यूज नहीं करूंगा। इसलिए एग्स बहुत अच्छे हैं। उसके बाद आप बात करेंगे टोफू। टोफू जो आपका सोय protein है, प्लांट बेस्ड protein है, वो भी एक लीन protein है, उसमें भी फैट कंटेंट नहीं होता, ऑलमोस्ट ना के बराबर होता है।
जैसे पनीर में सैचुरेटेड फैट होता है वो थोड़ा हैवी साइड में होता है, उसका लीन वर्जन है टोफू, आप सोय ट्राई कर सकते हैं। इसमें भी बहुत लोग कंफ्यूज रहते हैं, कोई कहता है कि मेल के लिए आ, सही नहीं होता, वो एस्ट्रोजन लेवल इंक्रीज कर देता है और उससे आ, आपके हार्मोन्स इंबैलेंस हो जाते हैं। गाइज बहुत सारी रिसर्च इस पे भी चल रही है, कोई ऐसी कोई you know solid उसमें कोई कंक्लूजन नहीं है जिससे आप कह सके कि हाँ ये आ, सही है, बट I suggest कि मॉडरेशन में आप खा सकते हैं। जो स्पेशली जो लोग नॉनवेज नहीं खाते हैं, जो लोग वेजिटेरियन हैं, उनके लिए I think it's a perfect source. और अगर आप चिकन खाते हैं, अगर आप नॉनवेज प्रेफर करते हैं तो please go for chicken breast, क्योंकि उसमें सबसे कम मात्रा में फैट होता है, उसमें प्योर protein होता है और it's very good for other nutrients as well for muscle building. So I suggest कि आप चिकन ब्रेस्ट uh, ले सकते हैं अगर आप चिकन खाते हैं तो। इनके अलावा भी बहुत सारे लीन protein के सोर्सेज हैं जो आप गूगल कर सकते हैं। uh, दालें हैं, चने हैं और उसके अलावा भी बहुत सारे वेजिटेरियन सोर्सेज हैं, आप सर्च कर सकते हैं और यूज कर सकते हैं। उसके बाद मैं बात करूंगा कार्बोहाइड्रेट्स की। कार्बोहाइड्रेट्स भी जैसा कि मैंने आपको बताया, उसका भी एक बैड वर्जन है, उसका भी एक गुड वर्जन है। अच्छे वर्जन की बात करें तो जितनी भी वेजिटेबल्स होती हैं सारी अच्छी हैं, उनमें हाई फाइबर हैं और सारे विटामिन्स हैं, मिनरल्स हैं और they are very good for your health. आप स्पिनच को ले लें, ब्रोकली को ले लें, सारे अच्छे सोर्स हैं विटामिन्स के, मिनरल्स के और ऑफ कोर्स कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स के। और उसके साथ साथ ओट्स है, ब्राउन राइस है, ये सब आपके अच्छे और बेटर और हेल्दी वर्जन है कार्बोहाइड्रेट्स के। अगर आप बेकार और अनहेल्दी वर्जन की बात करें तो रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट जैसे कि वाइट पास्ता हो गया आपका, वाइट फ्लोर हो गया, और white rice is a good candidate, but I still say कि वो थोड़ा सा लोअर साइड में है। एक्चुअली जो रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जैसे कि वाइट राइस है, वाइट पास्ता है, इनका जो जीआई होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, यानी कि वो इंसुलिन को स्पाइक करते हैं। इसलिए I suggest कि आप जब भी कार्बोहाइड्रेट्स इंटेक करें, कोशिश करें कि आप कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स को फोकस करें। जैसा कि हमने रेशो पता लगा लिया कि हमें किस रेशो में इन macros को कंज्यूम करना है, तो fats हम लेंगे 25%। अगर हम 2200 का 25% निकालेंगे तो 550 आता है। तो 550 calories जो हैं हमारी वो आएंगी फैट से, 30% calories आएंगी protein से। और एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, जब भी आप मसल बिल्डिंग की बात करें, मेक श्योर कि आप 1.5 ग्राम्स टू टू के टू ग्राम्स पर केजी वेट protein जरूर कंज्यूम करें, because ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है मसल गेनिंग में। आप इंक्रीज कर सकते हैं बट ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, इट डिपेंड्स कि आप कितना सस्टेन कर सकते हैं, बट आई सजेस्ट कि एटलीस्ट इतना तो लेना ही है। अगर आपका वेट 80 केजीज है तो आप 160 ग्राम्स तक protein इजीली ले सकते हैं। बिगनर हैं तो 1.5 से स्टार्ट करें। अगर आप ऑलरेडी वर्कआउट कर रहे हैं तो आई सजेस्ट कि आप 160 ग्राम्स तक इजीली जा सकते हैं। उसके बाद है carbs. Carbs हम लोग लेंगे 45% ऑफ आवर टारगेट calories, यानी कि 990 calories हैं वो आएंगी आपकी carbs से। तो ये रेशियो हमारे पास आ गया। अब इनको ट्रैक कैसे करना है, इनको फूड में कैसे ट्रैक करना है और क्या तरीका है उनको ट्रैक करने का, मैं आपको बताने वाला हूं। उसके लिए आपको चाहिए एक food tracking app जो कि आप अपने फोन पे इंस्टॉल कर सकते हैं। बहुत सारी एप्लीकेशंस अवेलेबल हैं, आप कोई भी यूज कर सकते हैं, but I personally use MyFitnessPal. ये बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है। इसका बेस्ट पार्ट ये है कि इसमें ऑलमोस्ट सारे फूड आइटम्स मुझे मिल जाते हैं। इनफैक्ट इसमें एक बार कोड का फीचर है। अगर आप कोई चीज़ बाहर से ला रहे हैं, सपोज कीजिए कोई पीनट बटर है या आप आ, कोई भी आप ऐसी कोई चीज़ खा रहे हैं जिसका आपको पता नहीं है और आपको मिल नहीं रही है, तो इसमें बार कोड का ऑप्शन है। उस बार कोड को आप स्कैन कीजिए, then it will find the exact thing and उसको आप अकॉर्डिंग टू योर क्वांटिटी कितना आप खा रहे हैं वो आप ऐड कर सकते हैं। मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूँ कि इसको आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। मैंने एग्जाम्पल लिया है, सपोज कीजिए आप ओट्स खा रहे हैं और ओट्स आपने लिए हैं 75 ग्राम्स और उसके साथ आपने लिया है एक टेबलस्पून चिया सीड्स और उसके साथ एक कप आपने लिया है मिल्क और 8 से 10 बादाम। अगर दी आपने इनको सबको एक साथ मिक्स किया है तो आप इसको ट्रैक इजीली कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें क्या करना है, आप अपनी एप्लीकेशन पे जाकर के अपनी जो टारगेट calories हैं यानी कि 2200 calories वो आप सेट कर दीजिए कि आपकी पर डे की जो calories हैं वो है 2200। जो के बाद जो आपका macros का परसेंटेज है, जो डिवीजन है वो आप उसमें ऐड कर दीजिए। Fats 25%, protein आपका 30% और carbs आपका 45%। ये उस हिसाब से आपके ग्राम्स बता देगा कि कितने ग्राम्स आपको फैट लेना है, कितने ग्राम्स protein लेना है और कितने ग्राम आपको carbs लेना है। इसका लॉजिक बहुत सिंपल है, जरूरत नहीं है बिकॉज आपकी एप्लीकेशन ऑलरेडी फाइंड आउट कर रही है, बट मैं आपको इंफॉर्मेशन के लिए बता दूं, एक ग्राम फैट में 9 calories होती हैं, एक ग्राम protein में 4 calories होती हैं और एक ग्राम carbs में 4 calories होती हैं। सो दोस्तों ये जो फैक्टर्स हैं वो यूज करके आपकी ऐप फाइंड आउट करती है कि आपको आ, कितना फैट लेना है, कितना protein और कितना carbs. सो गाइस सिंपली अब आपको कुछ नहीं करना है। उसकी कीजिए मैंने एग्जाम्पल लिया ओट्स का, आपने 75 ग्राम्स ओट्स लिए तो उसमें आप सिंपली सर्च कीजिए ओट्स और इसमें आपको दिखा देगा कि ये वाले ओट्स हैं, आप उसको सेलेक्ट कीजिए। अब उसके बाद आपने लिया चिया सीड्स, वो भी सिंपली आप जाकर के एक टेबल स्पून ऐड कर दीजिए। मिल्क सिमिलरली आप वो भी ऐड कर दीजिए और आपके है वो भी ऐड कर दीजिए। तो सारी चीजें आप ऐड करने के बाद ये टोटल कैलोरीज आपको बता देगा कि आपने इतनी कैलोरीज कंज्यूम कर ली हैं out of your target calories, और वो उसमें से माइनस कर देगा। और उसके बाद आप इजीली macros में जाके देख सकते हैं कि कितना परसेंटेज आपने क्या लिया है और कितना बचा है आपको लेने आ, पूरे दिन में, तो आप उस हिसाब से कंज्यूम करें जिससे कि आप इजीली ट्रैक कर पाएं कि क्या मेरे नंबर्स मीट हो रहे हैं, क्या मैं उतना ही protein ले रहा हूं जितना मेरे को जरूरत है, क्या मैं उतना कार्बोहाइड्रेट ले पा रहा हूं जितना मुझे जरूरत है, सिमिलरली विद fats. सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है ट्रैक करना। अगर आपने प्रॉपरली इसको ट्रैक कर लिया तो आपका जो गोल है वो आप इजीली अचीव कर पाएंगे। ये स्टार्टिंग में आपको थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लग सकता है बिकॉज थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है रोज एक एक चीज को ट्रैक करना, बट एक बार आप हैबिट में आ गए इट इज सो कन्वीनियंट और आपको इजीली पता लग जाएगा कि आप कितना खा रहे हैं। और आई सजेस्ट कि ये आप जरूर करें। दोस्तों आई गेस आपको ये समझ में आ गया होगा अब तक कि आपको कैसे अपनी कैलोरीज ट्रैक करनी है। आज इस वीडियो के लिए बस इतना ही। Signing off for now, thanks for watching, see you next time.